फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे पूर्ण प्रतियोगिता में बाजार संतुलन। Market equilibrium under perfect competition, its determination and effect of change in demand on equilibrium price. तो शुरू करते हैं वीडियो बाजार संतुलन की धारणा। बाजार संतुलन बाजार की वह स्थिति है जिसमें एक विशेष कीमत के अनुरूप किसी वस्तु के लिए मांग उसकी पूर्ति के बराबर होती है। संतुलन कीमत जो है वो बाजार मांग और बाजार पूर्ति के बराबर होती है। अतः संतुलन कीमत वह कीमत है जिस पर किसी वस्तु की मांग और पूर्ति बराबर होती है। अब आता है पूर्ण प्रतियोगिता में बाजार संतुलन का निर्धारण। पूर्ण प्रतियोगिता में संतुलन कीमत केवल एक फर्म द्वारा निर्धारित नहीं होती, बल्कि बाजार मांग और बाजार पूर्ति की परस्पर शक्तियों के द्वारा निर्धारित होती है। संतुलन कीमत के निर्धारण को हम निम्न तालिका और रेखा चित्र से स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर तालिका दी हुई है। इस तालिका में एक और प्राइस, दूसरी ओर वस्तु की मांग और वस्तु की पूर्ति को दिखाया गया है। उपरोक्त तालिका स्पष्ट करती है कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपये है तो वस्तु की पूर्ति पचास दर्जन तथा मांग दस दर्जन है। मान लो विक्रेता वस्तु की बिक्री बढ़ाने के लिए उसकी कीमत कम कर देते हैं और कीमत कम होने से उसकी मांग बढ़कर बीस दर्जन हो जाएगी, जबकि पूर्ति कम होकर चालीस दर्जन हो जाएगी। विक्रेता वस्तु की और कीमत कम करके तीन रुपये कर देते हैं। इस कीमत पर मांग व पूर्ति एक दूसरे के बराबर जाते हैं। इस प्रकार प्रतियोगिता की स्थिति में बाजार कीमत संतुलन कीमत के बराबर निर्धारित होगी। हम इसे एक रेखाचित्र से स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर रेखाचित्र दिखाया गया है, जिसमें ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की मात्रा और ओ वाई अक्ष पर वस्तु की कीमत दी गई है, प्रकट की गई है। डी डी मांग वक्र, एस एस पूर्ति वक्र है। ये दोनों वक्र एक दूसरे को बिंदु ई पर काट रहे हैं। अतः बिंदु ई संतुलन बिंदु है। इस बिंदु से ज्ञात होता है कि संतुलन कीमत तीन रुपये और संतुलन मात्रा तीस दर्जन है। मान लो कीमत बढ़कर पाँच रुपये हो जाती है। मान लो कीमत बढ़कर पाँच रुपये हो जाती है तो मांग दस दर्जन और पूर्ति पचास दर्जन होगी। इस कीमत पर अतिरिक्त पूर्ति ए बी के बराबर होगी। इस स्थिति में पूर्ति के मांग से अधिक होने पर कीमत में कमी आएगी, जिससे वह संतुलन कीमत तीन रुपये के बराबर हो जाएगी। इसी प्रकार यदि कीमत कम होकर दो रुपये रह जाती है तो पूर्ति मांग से कम होगी। मांग के पूर्ति से अधिक होने की स्थिति में कीमत में वृद्धि होगी, जिससे कीमत फिर से तीन रुपये हो जाएगी।
तो अब आती है इसकी पूर्ण प्रतियोगिता में संतुलन कीमत की मान्यताएँ। नंबर एक, मांग वक्र का ढलान ऋणात्मक है। नंबर दो, पूर्ति वक्र का ढाल धनात्मक है। नंबर तीन, बिना सरकारी हस्तक्षेप के पूर्ति और मांग की शक्तियाँ स्वतंत्र कार्य करती हैं। अब हम पढ़ेंगे मांग में होने वाले परिवर्तनों का संतुलन कीमत पर प्रभाव। तो दोनों स्थितियों का, मांग में होने वाले परिवर्तन का और कीम पूर्ति में होने वाले परिवर्तन का संतुलन कीमत पर क्या प्रभाव पड़ता है, इन दोनों स्थितियों का हम पढ़ेंगे। तो पहला ए पॉइंट, मांग में होने वाले परिवर्तन का संतुलन कीमत पर प्रभाव। यदि वस्तु की पूर्ति स्थिर रहती है तो मांग के बढ़ने से कीमत बढ़ेगी और मांग के कम होने से कीमत कम होगी। हम इसे एक रेखा चित्र स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर एक रेखा चित्र दिया हुआ है। उस रेखा चित्र में स्पष्ट है कि डीडी प्रारंभिक मांग वक्र और एसएस प्रारंभिक पूर्ति वक्र है। ओपी संतुलन कीमत और ओ क्यू संतुलन मांग व पूर्ति है। मान लो मांग में वृद्धि होने के कारण मांग वक्र दाईं ओर सरक कर डी वन डी वन हो जाता है। नई मांग वक्र डी वन डी वन पूर्ति वक्र एस एस को ई वन बिंदु पर काट रही है। अतः ई वन बिंदु नया संतुलन बिंदु होगा और ओ क्यू वन नई संतुलन मात्रा व ओ पी वन नई संतुलन कीमत होगी। इसी प्रकार यदि मांग में पूर्ति तुलना में कमी होने के कारण मांग वक्र दाईं ओर सरक कर D one D two D two हो जाता है तो यह पूर्ति वक्र को ई टू बिंदु पर काटेगा, काट रहा है। अतः ई टू नया संतुलन बिंदु होगा। इस बिंदु पर ओ पी टू नए संतुलन कीमत और ओ क्यू टू नई संतुलन मात्रा होगी। दूसरा आता है पूर्ति में होने वाले परिवर्तनों का संतुलन कीमत पर प्रभाव। किसी वस्तु की मांग के स्थिर रहने पर उसकी पूर्ति में वृद्धि होने से संतुलन कीमत कम होगी और पूर्ति में कमी होने से संतुलन कीमत बढ़ेगी। इसे हम निम्न रेखाचित्र के माध्यम से स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर रेखाचित्र दिया गया है। उस रेखाचित्र में डीडी प्रारंभिक मांग वक्र और एसएस प्रारंभिक पूर्ति वक्र है। ओपी प्रारंभिक संतुलन कीमत और ओक्यू प्रारंभिक संतुलन मांग व पूर्ति है। मान लो पूर्ति में वृद्धि होने से पूर्ति वक्र नीचे दाईं ओर सरक कर एस टू एस टू हो जाता है। यह नया मांग वक्र डीडी को बिंदु ई पर काट रहा है। ई टू नया संतुलन बिंदु होगा। इस बिंदु पर ओ पी टू नई संतुलन कीमत और ओ क्यू टू नई संतुलन मात्रा निर्धारित होगी। इसी प्रकार पूर्ति के कम होने पर पूर्ति वक्र ऊपर दाईं ओर सरक कर एस वन एस वन हो जाएगा, जो डी डी मांग वक्र को ई वन बिंदु पर काट रहा है। इस नए संतुलन बिंदु ई वन पर संतुलन कीमत ओ पी वन तथा संतुलन मात्रा ओ क्यू वन होगी। अब हमने पढ़ा था मांग और पूर्ति में परिवर्तन से संतुलन कीमत पर प्रभाव। अब हम करेंगे दोनों का मांग और पूर्ति के एक साथ परिवर्तन तथा संतुलन कीमत।
वास्तव में, वास्तविक जीवन में संतुलन कीमत पर मांग व पूर्ति में एक साथ परिवर्तन होता रहता है। अतः संतुलन कीमत पर मांग और पूर्ति में एक साथ परिवर्तन के पड़ने वाले प्रभाव को हम निम्न प्रकार से अध्ययनित कर सकते हैं। तो पहला है मांग और पूर्ति में एक साथ वृद्धि। मांग और पूर्ति में एक साथ वृद्धि होने से वस्तु की संतुलन मात्रा में अवश्य वृद्धि होती है, परंतु कीमत में कोई परिवर्तन नहीं होगा या नहीं, इस बात पर निर्भर करता है कि मांग में पूर्ति की तुलना में अधिक वृद्धि होती है, बराबर की वृद्धि होती है या कम वृद्धि होती है। मांग में, मांग और पूर्ति में एक साथ परिवर्तन से संतुलन कीमत के प्रभाव के संबंध को तीन स्थितियों में हम दर्शा सकते हैं, तीन स्थितियों में उसकी व्याख्या कर सकते हैं। इसे हम निम्न चित्र द्वारा स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर एक रेखा चित्र दिया गया है। इसमें हमने तीन रेखा चित्र बनाए हैं, जिसमें ए बी सी तीन रेखा चित्र हैं। तो रेखा चित्र ए से स्पष्ट है कि डी वन डी वन प्रारंभिक मांग वक्र है तथा एस वन एस वन प्रारंभिक पूर्ति वक्र है। संतुलन कीमत ओ पी वन है तथा संतुलन मात्रा ओ क्यू वन है। मांग के बढ़ने के कारण नया मांग वक्र डी टू डी टू हो जाता है और पूर्ति के बढ़ने पर पूर्ति वक्र एस टू एस टू हो जाता है। इस स्थिति में मांग में पूर्ति की तुलना में अधिक वृद्धि हुई है। मांग में पूर्ति की तुलना में अधिक वृद्धि हुई है, इसलिए कीमत बढ़कर ओ पी टू और मात्रा बढ़कर ओ क्यू टू हो जाती है। अतः पूर्ति की तुलना में मांग के अधिक बढ़ने संतुलन कीमत और संतुलन मात्रा दोनों में वृद्धि होती है। यह रेखाचित्र स्पष्ट कर रहा था। दूसरा रेखाचित्र भी स्पष्ट करता है कि मांग व पूर्ति में समान वृद्धि हुई है, इसलिए कीमत में कोई परिवर्तन नहीं है, परंतु वस्तु की मात्रा ओ क्यू से बढ़कर ओ क्यू टू हो जाती है। अतः जब मांग और पूर्ति में बराबर की वृद्धि होती है तो संतुलन कीमत में कोई वृद्धि नहीं होती, परंतु संतुलन मात्रा बढ़ जाती है। इसी प्रकार रेखाचित्र सी स्पष्ट कर, कर रहा है कि पूर्ति में होने वाली वृद्धि मांग में होने वाली वृद्धि की तुलना में अधिक हुई है। अतः कीमत ओ पी वन से कम होकर ओ पी टू हो गई है, परंतु संतुलन मात्रा ओ क्यू वन से बढ़कर ओ क्यू टू हो गई है। अतः जब मांग की अपेक्षा पूर्ति में वृद्धि अधिक होती है तो संतुलन कीमत कम और संतुलन मात्रा बढ़ जाती है। अब हम पढ़ेंगे दूसरा पॉइंट, मांग और पूर्ति में एक साथ कमी। इसे निम्न रेखाचित्र के माध्यम से स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर एक रेखाचित्र दिया हुआ है। जिस प्रकार से हमने पहले पॉइंट में मांग और पूर्ति में एक साथ वृद्धि को पढ़ा, उसी प्रकार से हम इस पॉइंट में भी हम तीन चित्रों के माध्यम से इसको वर्णित कर सकते हैं। उपरोक्त रेखाचित्र में तीन रेखाचित्र दिए हैं, ए, बी और सी। रेखाचित्र ए स्पष्ट करता है कि डी वन डी वन प्रारंभिक मांग वक्र है और एस वन एस वन प्रारंभिक पूर्ति वक्र है। संतुलन कीमत ओ पी वन तथा संतुलन मात्रा ओ क्यू वन है।
मांग के कम होने के कारण नया मांग वक्र डी टू डी टू हो जाता है और पूर्ति कम होने के कारण पूर्ति वक्र एस टू एस टू हो जाता है। इस स्थिति में मांग में पूर्ति की तुलना में अधिक कमी हुई है, अतः संतुलन कीमत घटकर ओ पी टू और संतुलन मात्रा घटकर O P O Q two हो जाती है। अतः पूर्ति की तुलना में मांग के कम होने पर संतुलन कीमत और संतुलन मात्रा कम हो जाती है। ये हमने रेखाचित्र में स्पष्ट किया है। दूसरा रेखाचित्र भी स्पष्ट करता है, ज्ञात कर, होता है कि मांग व पूर्ति में समान कमी हुई है, जिससे वस्तु की मांग व पूर्ति की मात्रा ओ क्यू वन से कम होकर ओ क्यू टू हो गई है। अतः जब मांग व पूर्ति में बराबर की कमी होने पर संतुलन कीमत में कोई परिवर्तन नहीं होता, परंतु संतुलन मात्रा कम हो जाती है। अतः मांग और पूर्ति में बराबरी कमी होने पर संतुलन कीमत में यदि कोई परिवर्तन नहीं होता तो क्या होगा, प्रभाव क्या होता है, संतुलन मात्रा कम हो जाती है। अब रेखा चित्र सी से ज्ञात होता है। तीसरा पॉइंट कि पूर्ति में होने वाली कमी मांग में होने वाली कमी की तुलना में अधिक हुई है, इसलिए कीमत इसलिए कीमत ओ पी वन से बढ़कर ओ पी टू हो गई है, परंतु संतुलन मात्रा ओ क्यू वन से घटकर ओ क्यू टू हो गई है। अतः जब पूर्ति में कमी मांग की तुलना में अधिक होती है, जब पूर्ति में कमी मांग की तुलना में अधिक होती है तो संतुलन कीमत बढ़ बढ़ जाती है और संतुलन मात्रा कम हो जाती है, घट जाती है। धन्यवाद।